सभी को प्यार भरा नमस्कार। एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Imperial Agro Classes में। सबको गुड इवनिंग, सभी को गुड इवनिंग। जल्दी से लाइव जुड़ जाइए, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन लाया हूँ, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लाया हूँ आपके लिए आज, जो बहुत ही मदद करेंगे आपकी एग्ज़ाम की सही ढंग से तैयारी करने के लिए, बहुत ही मदद करेंगे ये सवाल आपकी। और बार-बार ये सवाल पूछे भी जाते हैं, बार-बार पूछे जाते हैं ये सवाल। एक बार लाइव जुड़ जाइए जल्दी से, जल्दी से लाइव जुड़ जाइए। जितने भी स्टूडेंट हैं आपके, आपके जो दोस्त हैं या आपका कोई व्हाट्सएप ग्रुप है पर्सनल, तो उसमें शेयर कर सकते हैं, या आपका कोई भाई है, चाचा का लड़का, मामा का लड़का, जो भी है, आप उसको शेयर कर दीजिए एक बार, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट हो। और कल बहुत से स्टूडेंट ने फ़ोटो और वीडियो अपना नाम भेजा था, उन सब का नाम दिखाया जाएगा आज। सभी को इंक्लूड किया मैंने आज, जितने भी स्टूडेंट हैं, काफ़ी ने भेजी थी, जि-, जिसने शाम चार बजे से पहले भेज दी थी उन सबको इंक्लूड कर दिया है। पाँच बजे तक जिसने भेजी थी उन सबको इंक्लूड कर लिया है। अभी सबकी दिखाएंगे फ़ोटो। और अब मैंने ये सोचा है कि ये जो लोग, जो स्टूडेंट हैं, ब्राइट स्टूडेंट हैं, उनकी हमारा जो संस्थान का यूट्यूब चैनल है, सॉरी हमारा संस्थान का जो फेसबुक पेज है और ग्रुप है और फेसबुक आईडी है, उस पर भी हम अब डालेंगे और इंस्टाग्राम पर भी हम डालेंगे। और एक बात और बता दूं आपको कि अगर आप भी हमसे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज़, अ, हमसे जुड़ सकते हैं आप। जी good, good evening, good evening सबको गुड इवनिंग। आप हमसे जुड़ सकते हैं, आपको कुछ नहीं करना है, Imperial Agro Classes डालना है। कहीं भी जाइए आप, इंस्टाग्राम पे डालो या आप फेसबुक पे डालो, आपको Imperial Agro Classes डालना है। आपको जो हमारे चैनल का लोगो है वो दिखाई देगा और आपको फेस फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड करनी है, ठीक है। आपको फॉलो कर लिया जाएगा। और अब आगे जितने भी स्टूडेंट होंगे उनके धीरे-धीरे हम यूट्यूब चैनल के अलावा इंस्टाग्राम पर भी फ़ोटोज़ पोस्ट करेंगे, वीडियोस पोस्ट करेंगे और फेसबुक पर भी पोस्ट करेंगे, क्योंकि आप हमारे होनहार स्टूडेंट हैं तो आपका नाम भी होना चाहिए, क्योंकि आप कंटिन्यू लाइव क्लासेस दे रहे हैं और जवाब भी सही दे रहे हैं। सारे स्टूडेंट ब्राइट स्टूडेंट हैं, सभी अच्छे हैं। कुछ स्टूडेंट कहते हैं कि सर हमारा नाम नहीं लेते सर आप, तो ऐसी बात है। कुछ तो क्या तिलक, एक नाम से तिलक करके कोई एक स्टूडेंट है, वो कह रहा था कि सर हमारा भी नाम लो, तो सबका नाम लेंगे पर लाइव क्लास में नाम लेना उचित नहीं होता है, क्योंकि मैं ना लाइव क्लास में नाम लूँ, आपके कमेंट्स पढ़ूँ या फिर आपको पढ़ाऊँ, तो इसीलिए सब कुछ पॉसिबल नहीं हो पाता है।
मेरे पास इत, मेरे पास इतने सेटअप्स नहीं है कि मैं दोनों काम एक साथ कर सकूं, इसीलिए कुछ दिनों की आपसे क्षमा चाहूँगा। फिर उसके बाद में तो हमारे पास सारे साधन आ जाएंगे, फिर कोई समस्या नहीं होगी। फिर तो हम फेस टू फेस मुलाकात करेंगे सबसे, ठीक है। तो अब सारे स्टूडेंट मुझे लगता है आ गए होंगे, अब पढ़ाना चालू करते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है हमारा, मशरूम क्या है? मशरूम क्या है? एक शैवाल है, एक जीवाणु है, एक कवक है या एक प्रोटोजोआ है? जेट जेट में आया हुआ सवाल है, बताना है आपको, चार ऑप्शन है। मशरूम क्या है? शैवाल है, जीवाणु है, कवक है या प्रोटोजोआ है? चार ऑप्शन है। लाइव चैट बॉक्स में कमेंट करके बताइए जल्दी से, मशरूम क्या होता है? मशरूम क्या होता है बताना है आपको। शैवाल, जीवाणु, कवक या प्रोटोजोआ। जिसने जवाब दिया है ऑप्शन ए वाला उनका गलत है, और जिसने जवाब दिया है ऑप्शन सी वाला कवक बिल्कुल सही जवाब है। जो मशरूम होता है वो क्या होता है? वो एक प्रकार का कवक होता है, वो वो पौधा नहीं होता है, पौधा नहीं होता है, वो एक प्रकार का क्या होता है? कवक होता है। और वो मुख्य रूप से जब बरसात आती है तो बरसात के समय में जहाँ पर कचरे का ढेर होता है उसी में उगता है, ये मिट्टी में नहीं उगता है। ये ये मुख्य रूप से किस में उगता है? ये मिट्टी प्लस जो कचरे का मिश्रण होता है, जिसमें कचरा ज़्यादा होता है या भूसा होता है, उसी में उगता है मशरूम, ठीक है। तो मशरूम की लोग खेती भी करते हैं और मशरूम बहुत ही पौष्टिक होता है। और इसके बारे में एक और बताना चाहूँगा कि जो हिमालय की पहाड़ियाँ होती हैं उसमें एक विशेष प्रकार का एक एनर्जेटिक मशरूम होता है और वो मशरूम लगभग ढाई से तीन लाख रुपए किलो जाता है। कितना जाता है? ढाई से तीन लाख रुपए किलो, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक होता है और लोग उसकी तस्करी भी करते हैं। ये पाया जाता है कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड की जो पहाड़ी क्षेत्रीय, जो पहाड़ी क्षेत्र हैं और हिमालय रीजन है, वहाँ पर पाया जाता है। तो एक छोटी सी जानकारी थी जो देनी थी, दे दी मैंने। और बाकी मशरूम अगर पूछा जाए आपसे क्या है, तो एक जीवित कवक है, पौधा नहीं है। अगला सवाल है, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज किसने की थी? देखो, सूक्ष्मदर्शी एक तो होता है सामान्य सूक्ष्मदर्शी और एक होता है इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी, या इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप भी बोला जाता है इसको। इसकी खोज किसने की थी? Option A Nalwe Ruska, option B Schwann Schleiden, option C Robert Robert Hooke और ऑप्शन डी रॉबर्ट ब्राउन। आपको बताना है, चार ऑप्शन है। फिर मैं आपको मैकेनिज्म भी बताऊंगा इसका कि ये काम कैसे करता है। चार ऑप्शन है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज किसने की थी। नालवे रस्का, श्वान श्लीडेन, रोबस्ट रॉबर्ट हुक और रॉबर्ट ब्राउन। ये रोबस्टा नहीं है, रॉबर्ट हुक ही है, मिसप्रिंट हो गया गलती से। बताना है आपको Robert Hooke, Robert Brown, Schleiden, Schwann. जिसने ये जवाब दिया है नालवे रस्का, बिल्कुल सही जवाब है।
इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज किसने की थी? नाल वेरस्का नामक दो साइंटिस्ट ने की थी। इन्होंने ही सबसे पहले इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी को बनाया था। और देखो इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी ये इस प्रकार की एक मशीन होती है, इसमें जिसी, जिस भी पार्टिकल को, जिस भी छोटी से छोटी चीज़ को हमें देखना होता है उसको हम इस चैम्बर में रखते हैं। कहाँ पर रखते हैं? इस चैम्बर के अंदर रखते हैं। इस चैम्बर में रखने के बाद में ये यहाँ पर दो नोब दिए गए हैं, एक ये रहा और एक ये रहा। यहाँ से इसको सेट करते हैं। सेट करने के बाद जो इसका आउटपुट निकल के आता है या इसका प्रिंट निकल के आता है वो हम, हमें इस कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाई देता है। कहाँ पर दिखाई देता है? इस कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाई देता है। तो जो इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी होता है बहुत ही महंगा होता है। इस प्रकार की मशीन होती है जिसमें कंप्यूटर की भी आवश्यकता होती है। इधर से चलता है, इधर से हम जो ऑब्जेक्ट होता है उसको रख के सेट करते हैं। सेट करने के बाद में इधर ये दिखाई देता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। और आज तक आपने, मेरे को लगता है, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी नाम सुना ही होगा, आज मैंने आपको बताया है। तो प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए। और मैंने ये भी देखा है कि चैनल पर सब्सक्राइबर्स बहुत कम आ रहे हैं, तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब करवाइए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाइए। केमिस्ट्री की क्लासेस की तैयारियाँ शुरू कर दी है मैंने, बहुत ही जल्दी आपको केमिस्ट्री की क्लासेस भी मिल जाएंगी, तो अपने दोस्तों को लाइए यहाँ पर। अगला सवाल है, कोशिका का अधिकांश भाग बना होता है। कोशिका का अधिकांश भाग बना होता है प्रोटीन का, वसा का, एंजाइम का और जल का। चार ऑप्शन है आपके पास। लाइव चैट बॉक्स में कमेंट करिए और बताइए कोशिका का अधिकांश भाग किसका बना होता है। कोशिका का अधिकांश भाग किसका बना होता है? प्रोटीन का, वसा का, एंजाइम का या जल का। जिसने जवाब दिया है ऑप्शन डी वाला, जिसने डी जवाब दिया है बिल्कुल सही जवाब है आपका। जिसने डी जवाब दिया है जल, बिल्कुल सही जवाब है। देखो ये एक प्रकार की कोशिका है, कोशिका के अंदर ये बीच में क्या है? केंद्रक है। केंद्रक के अलावा ये जो नीला नीला पदार्थ दिखाई दे रहा है आपको, ये क्या होता है? ये जीवद्रव होता है और जीवद्रव लगभग नब्बे प्रतिशत जल ही होता है। तो जो कोशिका का अधिकांश भाग होता है वो किसका बना होता है? वो जल का बना होता है। अगला सवाल है हमारा, मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? बताना है आपको मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं। लाइव चैट बॉक्स में कमेंट करिए और बताइए। आठ, दस, बारह, चौदह। जिसने जवाब दिया है आठ, बिल्कुल सही जवाब है आपका। जिसने आठ जवाब दिया है बिल्कुल सही जवाब है। मनुष्य की खोपड़ी में अस्थियों की संख्या कितनी होती है? आठ होती है। कितनी होती है? आठ होती हैं। आठ अस्थियां या हड्डियां पाई जाती हैं। अगला सवाल है हमारा, जीवद्रव शब्द किसने दिया था? जीवद्रव शब्द किसने दिया था? पहले जीवद्रव शब्द किसने दिया था ये बता दो, फिर उसके बाद में मैं बताऊंगा कि जीवद्रव क्या होता है और उसके क्या-क्या मुख्य बिंदु है। Option A Huxley, option B Tansley, option C Purkinje और ऑप्शन डी जॉनसन। अब देखो जीवद्रव शब्द किसने दिया था बताना है आपको लाइव चैट बॉक्स में कमेंट करिए और बताइए जीवद्रव शब्द किसने दिया था। हेक्सले, टेंसले, पुरकिंजे और जॉनसन। कमेंट सभी करिए, सभी के कमेंट का जवाब मिलेगा। लाइव क्लास खत्म होने के बाद में सबका जवाब दूंगा मैं। और एक बार फिर से सभी को गुड इवनिंग, जो भी अब आ रहे हैं सबको गुड इवनिंग। जीवद्रव शब्द किसने दिया था? मैं सबके कमेंट्स देखता हूँ, सबके कमेंट्स देखता हूँ मैं। जीवद्रव शब्द किसने दिया था? हेक्सले ने, टेंसले ने, पुरकिंजे ने या जॉनसन ने? तो जीवद्रव शब्द जो दिया था वो दिया था पुरकिंजे ने। किसने दिया था? जीवद्रव शब्द दिया था पुरकिंजे ने। अब बता देता हूँ जीवद्रव क्या होता है। देखो जीवद्रव ये हमारी कोशिका है। क्या है? कोशिका है। अब इस कोशिका के अंदर बहुत सारे कोशिकांग हैं, बहुत सारे कोशिकांग हैं और बीच में क्या है हमारा केंद्रक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जीवद्रव के कितने भाग होते हैं, तो जीवद्रव के दो भाग होते हैं। एक तो होता है जो कोशिका के अंदर जो लिक्विड भरा होता है जिसमें सारे कोशिकांग तैर रहे होते हैं, और दूसरा होता है केंद्रक। तो जीवद्रव के कितने भाग हो गए? दो भाग हो गए, एक तो केंद्रक और दूसरा कोशिका द्रव। कोशिका द्रव और केंद्रक दोनों मिलकर क्या कहलाते हैं? जीवद्रव कहलाते हैं। ठीक है, अब एक और शब्द है कि जीवन का भौतिक आधार किसे माना गया है, तो जीवद्रव ही जीवन का भौतिक आधार है, ये सुना होगा आपने। जीवद्रव ही क्या है? जीवन का भौतिक आधार है। और कोशिका के अंदर जो जितने भी प्रकार के कोशिकांग होते हैं जो एक विशेष तरल में तैर रहे होते हैं और केंद्रक भी होता है, ये सब मिलकर क्या कहलाते हैं? ये सब मिलकर जीवद्रव कहलाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा कि जीवद्रव क्या होता है। और जीवद्रव अगर आपसे पूछ ले कि शब्द किसने दिया था, तो जीवद्रव शब्द दिया था पुरकिंजे ने। अगला सवाल है, गुणसूत्र की खोज किसने की थी? अब आपको सही जवाब देना है, गुणसूत्र की खोज किसने की थी? क्वेश्चन पूछा है गुणसूत्र की खोज किसने की थी, ना कि गुणसूत्र को नाम किसने दिया था। Option A Waldeyer, option B Wilhelm von Nageli, option C Purkinje और ऑप्शन डी जॉनसन। कमेंट करके बताइए गुणसूत्र की खोज। ए जवाब गलत है, ए नहीं आएगा इसमें, ए जवाब गलत है। जिसने जवाब दिया है बी वाला, विल हेलन वोन नागिली, उनका जवाब सही है। गुणसूत्र की जो खोज की थी वो किसने की थी? विल हेलन वोन नोगिली ने की थी। ठीक है, विल हेलन वोन नोगिली ने की थी। नाम थोड़ा बड़ा है, यूनिक सा है, अगर आप वहाँ एग्जाम में देखोगे तो वहाँ आपको याद आ जाएगा। ठीक है, तो आपको घबराना भी नहीं है, जैसे ही आप वहाँ पर देखोगे तो आपको याद आ जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है। दो तीन बार इसको पढ़ लेना।
और जो गुणसूत्र नाम दिया था वो नाम दिया था वोल्डेयर ने। नाम किसने दिया था? गुणसूत्र नाम वोल्डेयर ने दिया था। और खोज किसने की थी? विलहेल्म वॉन नागेली ने। नाम किसने दिया था? नाम दिया था वोल्डेयर ने और खोज की थी विलहेल्म वॉन नागेली ने। ठीक है, देखो गुणसूत्र की जो गुणसूत्र जो होते हैं वो कहाँ पर पाए जाते हैं? कोशिका के अंदर पाए जाते हैं। कहाँ पर पाए जाते हैं? कोशिका के अंदर पाए जाते हैं। और जो जिन पर जीन होते हैं, और जीन क्या करते हैं, हमारी जो लक्षण होते हैं, हमारी जो आनुवंशिकी की जो जानकारी होती है उसको एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाते हैं, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाने का कार्य करते हैं। तो ये हमारे आनुवंशिक कैरेक्टर्स कैरियर्स होते हैं। ठीक है, तो अगला सवाल है हमारा, ध्यान से पढ़ना, पेलेडे कण किसको बोला जाता है? सवाल क्या है? पेलेडे कण किसको बोला जाता है? Option A lysosome, option B ribosome, option C केंद्रक और ऑप्शन डी कोई नहीं। बताना है आपको पेलेडे कण किसको बोला जाता है। पेलेडे कण किसको बोला जाता है? लाइसोसोम, राइबोसोम, केंद्रक, कोई नहीं। लाइसोसोम, राइबोसोम, केंद्रक, कोई नहीं। तो जो पेलेडे कण बोला जाता है, जिसने जवाब दिया है ऑप्शन बी वाला उनका सही जवाब है, और जिसने जवाब दिया है सी वाला उनका गलत है। तो पेलेडे कण किसको बोला जाता है? पेलेडे कण बोला जाता है राइबोसोम को। क्यों बोला जाता है? क्योंकि जो राइबोसोम की खोज की थी वो खोज की थी जॉर्ज पेलेडे ने। किसने की थी? जॉर्ज पेलेडे ने राइबोसोम की खोज की थी, इसीलिए राइबोसोम को पेलेडे कण भी कहते हैं या पेलेडे पार्टिकल्स भी कहते हैं। ये प्रोटीन निर्माण फैक्ट्री होती है, कोशिका में पाए जाते हैं। और इसकी संरचना अगर आपसे पूछ ले तो ये इस प्रकार की संरचना होती है, छोटे-छोटे बिंदु होते हैं जो क्या कहलाते हैं, जो पेलेडे कण या राइबोसोम कहलाते हैं, पेलेडे कण या राइबोसोम कहलाते हैं। अगला सवाल है हमारा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, बार बार पूछा जाता है। फलों व सब्जियों को आकर्षक रंग प्रदान करता है। फलों व सब्जियों को आकर्षक रंग प्रदान करता है। क्रोमोप्लास्ट, राइबोसोम, क्लोरोप्लास्ट और कोई नहीं। जवाब दीजिए, ए, बी, सी या डी। क्रोमोप्लास्ट, राइबोसोम, क्लोरोप्लास्ट या कोई नहीं। फलों व सब्जियों को आकर्षक रंग कौन प्रदान करता है? क्रोमोप्लास्ट, राइबोसोम, क्लोरोप्लास्ट या कोई नहीं। जिसने जवाब दिया है क्रोमोप्लास्ट, ऑप्शन ए वाला बिल्कुल सही जवाब है आपका। जो फलों व सब्जियों को आकर्षक रंग प्रदान करता है वो क्या कहलाता है? क्रोमोप्लास्ट कहलाता है, जिसको हिंदी में हम बोलते हैं लवक। क्या बोलते हैं? लवक बोला जाता है। और जिसने जवाब दिया है क्लोरोप्लास्ट, उनका जवाब गलत है। अब बताता हूँ देखो क्या होता है, इसके पीछे की साइंस ध्यान से सुनिएगा। देखो कोशिका के अंदर दो प्रकार के लवक पाए जाते हैं। क्या पता मैंने कल भी बताया होगा आपको, एक बार फिर से सुन लीजिए। कोशिका में दो प्रकार के लवक पाए जाते हैं, एक होता है हरित लवक और बाकी जो सारे होते हैं वो एक कैटेगरी में आते हैं, वो दूसरे लवक होते हैं। तो जब हरा रंग प्रदान करना होता है तो हरित लवक काम आता है। कौन काम आता है? हरित लवक, जिसको बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट। और जब हरे के अलावा जितने भी सारे रंग प्रदान करने हैं तब क्या काम आता है? तब काम आता है क्रोमोप्लास्ट, जिसको हम बोलते हैं लवक।
तो ये ऐसी संरचना होती है, इस प्रकार के कण होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं जो कोशिका के अंदर होते हैं और वो क्रोमोप्लास्ट या लवक कहलाते हैं। ये कई प्रकार के हो सकते हैं, दो प्रकार, चार प्रकार, दस प्रकार, ये डिपेंड करता है कि वो कोशिका किस जीव की कोशिका है, ठीक है, तो उस पर निर्भर करते हैं ये। और ये आकर्षक रंग प्रदान करते हैं फलों व सब्जियों को। लेकिन अगर हरे रंग, हरे रंग की बात की जाएगी तो हरे रंग की बात की जाएगी जब, तो फिर नाम होगा वहाँ पर क्लोरोप्लास्ट का। किसका नाम होगा? क्लोरोप्लास्ट का। वहाँ पर भी वो हरा रंग, कौन सा हरा रंग होना चाहिए? वो हरा रंग पत्तियों वाला हरा रंग होना चाहिए जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करता हो। अगर दूसरा हरा रंग होगा तो उसमें भी लवक या क्रोमोप्लास्ट ही उपयोगी होगा। तो जैसे भिंडी है तो भिंडी का हरा रंग है तो भिंडी का हरा रंग फिर क्लोरोप्लास्ट के लिए नहीं होगा, क्रोमोप्लास्ट ही आएगा वहाँ पर। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। अगला सवाल है, देखो अगर आपका नेट ख़त्म हो जाता है या आपके पास नेट कम होता है तो यहाँ एक ऑप्शन आता है, उस ऑप्शन से आप वीडियो की क्वालिटी को कम कर सकते हैं और वीडियो की क्वालिटी को कम करने के बाद आप आराम से पूरी जो आपकी लाइव क्लास है उसको अटेंड कर सकते हैं। तो वीडियो वैसे तो नेट सबके पास अवेलेबल होता है आजकल और काफ़ी मात्रा में होता है, अगर फिर भी कभी आपके पास ख़त्म हो जाता है तो यहाँ से क्वालिटी कम करके आप पूरी लाइव क्लास अटेंड कर सकते हो। अगला सवाल है हमारा, मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, इसके बारे में सारी रामायण बताऊंगा आप, आपको मैं कि ये क्या काम करती है। पहले आपको जवाब देना है, मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? तंत्रिका कोशिका, अंडाणु, शुक्राणु या फीमर। आपको जवाब देना है तंत्रिका कोशिका, अंडाणु, शुक्राणु या फीमर। मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका। हो सकता है आपको थोड़ी दूसरी आवाज़ आ रही होगी गाड़ियों वगैरह की, तो उसको प्लीज़ कुछ दिन के लिए अवॉइड कर दीजिए, क्योंकि जो हमारी क्लासरूम है हमारा वो बिल्कुल हमारी रोड के नीचे ही है, इसलिए बार-बार कभी तो जीप निकलती है, कभी ट्रैक्टर, कभी बस, कभी क्या, तो इसलिए प्रॉब्लम होती है, तो उसको आप अवॉइड कर दीजिए। देखो पूछा है मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका ए बी सी डी, जिसने जवाब दिया है तंत्रिका कोशिका यानी कि ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है आपका। जो मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका होती है वो क्या कहलाती है? वो कहलाती है तंत्रिका कोशिका, जिसका आकार होता है ऐसा। कैसा होता है? उसका आकार ऐसा होता है। और इसका काम क्या होता है? इस तंत्रिका कोशिका का कार्य होता है संवेदना का और इन्फॉर्मेशन को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरण करने का। तो इसका काम क्या होता है? संवेदना का काम होता है, सूचना को बहुत जल्दी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाने का काम होता है। इसको न्यूरोसेल्स भी कहते हैं, इंग्लिश में इनको क्या कहते हैं? न्यूरोसेल्स भी बोला जाता है। ये क्या करती है? <clears throat> हमारे शरीर में होती है। जैसे किसी गर्म चीज़ पर हमारा हाथ लग जाता है तो तुरंत सेकंड के दसवें हिस्से में हम उस हाथ को वापस खींच लेते हैं। तो वो काम कौन करता है? उस काम को करने के लिए तंत्रिका कोशिका उपयोगी होती है। तंत्रिका कोशिका तुरंत अपना हमारे शरीर में हमारे दिमाग तक सूचना पहुंचाती है कि जहां पर आपका हाथ है वो एक हानिकारक जगह है या वो अभी खतरे में है, तो तुरंत अपना हाथ क्या हो जाता है, वहाँ से हटा लिया जाता है। तो कहते हैं ना कि क्रिया की प्रतिक्रिया हुई, क्रिया की प्रतिक्रिया इस इसी के कारण होती है, इसी तंत्रिका कोशिका के कारण होती है। तो उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे आप। और ये बताइए क्लास आप सबको क्लास कैसी लगती है? पढ़ने में स्टूडेंट, पढ़ने में आप सबको इंटरेस्ट आता है? जी जी जी, बताइए एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना कि पढ़ने में आपको कैसा लगता है और मेरी समझाई हुई चीज़ आपको समझ में आती है या नहीं आती है। अगला सवाल है, सोच समझ कर जवाब दीजिएगा। मानव शरीर की सबसे भारी हड्डी, मानव शरीर की सबसे भारी और बड़ी हड्डी बतानी है आपको। तंत्रिका कोशिका, स्टेपीज, शुक्राणु और फीमर। जल्दी से बताइए मानव शरीर की सबसे भारी हड्डी कौन सी होती है? मनुष्य की सबसे भारी हड्डी पूछा है यहाँ पर, तंत्रिका कोशिका, स्टेपीज, शुक्राणु या फीमर। कमेंट करिए ए, बी, सी या डी। तंत्रिका कोशिका, स्टेपीज, शुक्राणु या फीमर। जिसने जवाब दिया है डी वाला फीमर, बिल्कुल सही जवाब है आपका। और जो मानव शरीर की सबसे भारी या सबसे बड़ी हड्डी होती है वो फीमर होती है, और वो हमारी जांघ होती है ना, वो जांघ की हड्डी होती है हमारे घुटने से ऊपर और हमारी कमर से नीचे के बीच की जो हड्डी होती है, ये देखो ये वाली, ये क्या कहलाती है? फीमर कहलाती है। और ये हमारे शरीर की सबसे लंबी और भारी हड्डी होती है, सबसे सबसे भारी हड्डी होती है, बड़ी हड्डी होती है, और लंबी भी यही होती है, सबसे सबसे लंबी हड्डी भी यही होती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। आगे बात करते हैं। देखो फिर से एक बार कॉन्सेप्ट आपका क्लियर कर दूं। यहाँ पर हमसे क्या पूछा है? सबसे लंबी कोशिका। तो सबसे लंबी कोशिका कौन सी होगी? तंत्रिका कोशिका। अगर आपसे पूछ ले सबसे मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका, तो बड़ी कोशिका पूछा जाएगा तो क्या होगा? औरत का अंडाणु क्या होता है? जो औरत का या महिला का अंडाणु होता है वो सबसे बड़ा होता है, सबसे बड़ी कोशिका होती है मानव शरीर की। और सबसे छोटी कोशिका पूछा जाए तो फिर क्या होगा? वो मनुष्य का शुक्राणु होगा, शुक्राणु होगा। मनुष्य का शुक्राणु जो होता है वो क्या होता है? वो मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका होती है। और लंबी कोशिका, लंबी कोशिका आप देख रहे हो अभी आपके सामने जो चित्र आ रहा है तंत्रिका कोशिका का, वो क्या होती है? सबसे लंबी कोशिका होती है। अब आगे जो सवाल आया था इसमें क्या था? सबसे भारी या सबसे बड़ी हड्डी या सबसे लंबी हड्डी, जिसका जवाब था हमारा फीमर। अब जो सवाल है इसमें पूछा गया है कि मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी, अब बड़ी हड्डी तो आपने पढ़ ली, अब छोटी हड्डी कौन सी होगी? तंत्रिका कोशिका, स्टेपीज, शुक्राणु या फीमर। बताइए जल्दी से, तंत्रिका कोशिका, स्टेपीज, शुक्राणु या फीमर। जवाब दीजिए कौन सी होगी मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी? तंत्रिका तो सबसे लंबी होती है और वो कोशिका होती है, शुक्राणु सबसे छोटी कोशिका होती है और फीमर सबसे बड़ी हड्डी होती है, तो बचा स्टेपीज। स्टेपीज क्या होती है? मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है। और ये कहाँ पर पाई जाती है? ये हमारे कान के अंदर पाई जाती है। ये देखो, ये हमारा कान है, कान के अंदर पाई जाती है। और ये है स्टेपीज हड्डी, ये वाली, ये स्टेपीज हड्डी कहलाती है, हमारे कान के अंदर पाई जाती है। क्या होती है? स्टेपीज हड्डी होती है और सबसे छोटी हड्डी होती है, सबसे छोटी हड्डी होती है हमारे शरीर की। अगला सवाल है हमारा, क्रोमोप्लास्ट लवक, क्रोमोप्लास्ट या लवक की खोज किसने की थी? क्रोमोप्लास्ट या लवक की खोज किसने की थी? हेक्सले, हेकल, श्लीडेन और मॉर्गन। बताइए किसने की थी? क्योंकि कोशिका की खोज किसने की थी ये तो सबको ही आता है। अब लवक की खोज किसने की थी, ऐसे सवाल आएंगे अब, क्योंकि वो सवाल तो हो चुके हैं नॉर्मल। क्रोमोप्लास्ट या लवक की खोज किसने की थी बताइए? क्रोमोप्लास्ट या लवक की खोज हेक्सले, हेकल, श्लीडेन और मॉर्गन, चार ऑप्शन हैं। जिसने कमेंट किया है हेक्सले ए वाला ऑप्शन उनका गलत है, और जिसने कमेंट किया है बी वाला हेकल उनका सही जवाब है। जो क्रोमोप्लास्ट या लवक होता है उसकी खोज किसने की थी? क्रोमोप्लास्ट या लवक की खोज की थी हेकल नामक वैज्ञानिक ने। किसने की थी? हेकल नामक वैज्ञानिक ने की थी। और लवक क्या कार्य करते हैं, अभी पहले थोड़ी देर पहले मैंने बताया था आपको। हमारी कोशिका में पाए जाने वाले लवक, हमारी में भी और पौधों की में भी और किसी भी जीव की कोशिका में पाए जाने वाले लवक का क्या कार्य होता है? उनको रंग प्रदान करने का, रंग प्रदान करने का कार्य होता है। अगला सवाल है हमारा, रुधिर स्कंदन से अभिप्राय है। रुधिर स्कंदन का मतलब क्या होता है? रुधिर स्कंदन सवाल पूछा गया है, आया गया है, एग्जाम में आया है सवाल। मैं सारे क्वेश्चंस गोल्डन क्वेश्चंस ही उठाता हूँ जो आपके लिए लाभदायक होते हैं और आप इन क्वेश्चन को पढ़ के अपनी तैयारी को और ज़्यादा मजबूत कर सकते हो। तो रुधिर स्कंदन बताना है, रुधिर का थक्का बनना, रुधिर का पानी बनना, रुधिर का की कमी या कोई नहीं। चार ऑप्शन है। रुधिर स्कंदन को क्या कहेंगे हम? रुधिर स्कंदन को हम क्या कहेंगे? देखो, रुधिर स्कंदन का मतलब होता है रक्त का थक्का बनना। तो जिसने ए जवाब दिया है बिल्कुल सही जवाब है आपका। रुधिर का जो थक्का बनता है वो क्या कहलाता है? रुधिर स्कंदन कहलाता है, रुधिर स्कंदन कहलाता है। और ये किससे होता है? ये रक्त में उपस्थित पोटेशियम के कारण होता है, रक्त में उपस्थित पोटेशियम के कारण होता है। और इसको इंडिकेट किससे करते हैं? इसको इंडिकेट करते हैं कैसे, कैसे इंडिकेट करते हैं? पोटेशियम को किससे इंडिकेट करते हैं, कैसे इंडिकेट करते हैं?
अगला सवाल है, अमीबा में पाए जाने वाले कूटपाद किस प्रकार के होते हैं? अमीबा में पाए जाने वाले कूटपाद किस प्रकार के होते हैं, बताना है आपको। चार ऑप्शन है आपके पास। रुधिर का थक्का बनना। देखो इस क्वेश्चन में थोड़ी सी मिसप्रिंटिंग हो गई है। अमीबा में पाए जाने वाले कूटपाद किस प्रकार के होते हैं, इसमें थोड़ी सी मिसप्रिंटिंग हो गई। इसके जो ऑप्शन थे वो ऑप्शन नहीं आ पाए, शायद आगे होंगे, नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको सीधा बता देता हूँ। देखो जो अमीबा में पाए जाने वाले कूटपाद होते हैं वो लोबोपोडिया टाइप के होते हैं। किस टाइप के होते हैं? लोबोपोडिया टाइप के होते हैं। और ये अमीबा का स्ट्रक्चर है, ये देखो ये अमीबा का स्ट्रक्चर है। और ये इसी वजह से हुआ है मिस्टेक, क्योंकि इमेज पिक्चर और सब इधर उधर हो गई। देखो ये, ये जो चीज़ दिख रही है आपको, ये एक तो ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, ये क्या करते हैं? ये कहलाते हैं कूटपाद। क्या कहलाते हैं? ये कूटपाद कहलाते हैं। और कूटपाद का कार्य क्या होता है? कूटपाद का काम होता है अमीबा को गति प्रदान करना, या किसी भी जीव में जो कूटपाद होंगे वो क्या करते हैं? वो उस जीव को गति प्रदान करते हैं, उस जीव को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए गति प्रदान करते हैं। तो अब आपसे पूछ लिया जाए कि अमीबा में जो कूटपाद पाए जाते हैं उनका टाइप क्या होता है, वो किस प्रकार के होते हैं, उनकी, अम, क्या कहेंगे उनको? तो जो अमीबा के कूटपाद होते हैं वो लोबोपोडिया टाइप के होते हैं। लोबोपोडिया, लोबोपोडिया टाइप के कूटपाद अमीबा में पाए जाते हैं। और अमीबा का अगर आपको फोटो देखना तो ये अमीबा होता है, ये इसके कूटपाद है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगला सवाल है हमारा, आलू का वानस्पतिक नाम क्या होता है? अब आप कहोगे सर इस क्वेश्चन को आपने क्यों ऐड किया? तो मैं बता दूं कि सन दो हज़ार जो ग्यारह का पेपर हुआ था उसमें बायोलॉजी सेगमेंट के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था कि सर आलू, आपको बताना है कि आलू का वानस्पतिक नाम क्या है। 2011 में बायोलॉजी में इस सवाल को पूछा गया था और स्टूडेंट को आते भी नहीं है ऐसे सवाल, क्योंकि वो सोचता है हाँ यार ये तो आता है, फिर जब वो ऑप्शन देखता है तो अब कहता है कि अब मैं क्या करूँ, ये होगा, ये होगा या ये होगा, क्योंकि ऑप्शन वहाँ पर ऐसे ही दिए जाते हैं आपको। तो आलू का वानस्पतिक नाम जिसने ए जवाब दिया है सोलेनम ट्यूबेरोसम, आपका सही जवाब है। आलू सोलेनम ट्यूबेरोसम क्या होता है? आलू का वानस्पतिक नाम होता है। अब आलू क्या होता है? आलू होता है रूपांतरित तना। क्या होता है? रूपांतरित तना होता है। और आलू देखो, अब आलू से जुड़ी एक बात बताता हूँ आपको। जैसे ही हम आलू काटते हैं तो आलू काटने के बाद उससे एक सफ़ेद प्रकार का पदार्थ निकलता है। आप सबने देखा होगा, सफ़ेद पदार्थ का एक पदार्थ निकलता है, सफ़ेद प्रकार का एक पदार्थ निकलता है। जैसे ही हम आलू को काटते हैं, पानी में नहीं डालेंगे, आलू को छील लिया और काट लिया और कुछ समय के लिए हम उसको अगर प्लेट पे रख देते हैं तो एक सफ़ेद प्रकार का पदार्थ निकलता है। वो क्या होता है? वो होता है स्टार्च। क्या होता है? स्टार्च होता है। और आलू में सबसे ज़्यादा मात्रा में क्या पाया जाता है? स्टार्च पाया जाता है। क्या बात, क्या पाया जाता है? स्टार्च पाया जाता है। अब इससे जुड़ी एक चीज़ और बता देता हूँ आपको। अगर आपको कहा जाए कि आप जितनी भी सब्जियां हैं, कुछ भी हैं, उनमें से सिर्फ आपको एक ही सब्जी चूज़ करनी है और वो ही आपको एक साल तक खानी है, तो आप कौन सी सब्जी को चूज़ करोगे? अगर कहा जाए, मुझे कहा जाए तो मैं आलू को चूज़ करूँगा। क्यों करूँगा? क्योंकि आलू ही एकमात्र ऐसी सब्जी है या एकमात्र ऐसा पदार्थ है पूरे दुनिया में, पूरे संसार में, जो सभी प्रकार के पोषक तत्व उपलब्ध करवाता है। तो आलू ऐसा पोषक तत्व है जिसमें सभी प्रकार के न्यूट्रिएंट्स होते हैं। इसमें इसमें कार्बोहाइड्रेट होता है, प्रोटीन होता है, वसा होता है, खनिज लवण होते हैं, स्टार्च होता है, और जितने भी जो एक मनुष्य के जीवन को यापन करने के लिए ज़रूरी होते हैं वो सारे तत्व किसमें पाए जाते हैं? आलू में पाए जाते हैं। और इसीलिए अगर हमारे अंतरिक्ष में खेती की जाएगी सबसे पहले, तो सबसे पहले खेती किसकी की जाएगी? आलू की खेती की जाएगी। चाहे वो मंगल हो, खेती क्योंकि मंगल पर ही की जाएगी, चांद पर नहीं की जाएगी। चांद को एज ए स्टेशन बनाया जाएगा। जब हम अंतरिक्ष में जाएंगे तो सबसे पहले हम पृथ्वी से लैंड करेंगे, पृथ्वी से हम टेक ऑफ करेंगे, उड़ेंगे, फिर चांद पे रुकेंगे, वो हमारा स्टेशन होगा, वहाँ पर हम थोड़ी चाय पानी पियेंगे, फिर वहाँ से हम मंगल ग्रह के लिए निकलेंगे। तो ऐसी तैयारी चल रही है। और मंगल ग्रह पर जाकर क्या उगाए जाएंगे? आलू उगाए जाएंगे। मंगल ग्रह पर जाकर आलू उगाए जाएंगे। क्यों आलू ही क्यों उगाएंगे? क्योंकि आलू में सभी प्रकार के पोषक तत्व उपलब्ध होते हैं और यह बहुत ही एक लाभदायक सब्जी है। और इसका वानस्पतिक नाम बता दिया मैंने, सोलेनम ट्यूबेरोसम। तो उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगला सवाल है हमारा, क्वाशियोरकोर रोग किसकी कमी से होता है? अब इसकी भी पूरी जानकारी दूंगा आपको। क्वाशियोरकोर रोग किसकी कमी से होता है बताना है आपको। क्वाशियोरकोर रोग किसकी कमी से होता है? प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट या खनिज लवण। ये कुछ देखो थोड़ा मिसप्रिंटिंग हो जाता है, उनको बोलना पड़ेगा आज, बार बार मिसप्रिंट कर देते हैं। प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, खनिज लवण। तो क्वाशियोरकोर रोग किसकी कमी से होता है बताना है आपको। जिसने जवाब दिया है प्रोटीन, बिल्कुल सही जवाब है आपका। क्वाशियोरकोर जो रोग होता है वो किसकी कमी से होता है? वो होता है प्रोटीन की कमी से। अब मैं बताऊंगा क्वाशियोरकोर रोग क्या होता है। देखो, क्वाशियोरकोर रोग और इसके साथ ही इसका एक और रोग है जिसको बोलते हैं सूखा रोग। ये दोनों रोग भाई भाई हैं और दोनों ही किसकी कमी से होते हैं? प्रोटीन की कमी से होते हैं या ये कुपोषण की कमी से होते हैं। जिन बच्चों को, क्योंकि ये बच्चों में ही होते हैं ये रोग, तो जिन बच्चों को सही रूप से पोषण नहीं मिल पाता तो उन बच्चों को कौन सा रोग हो जाता है? उन बच्चों को वो कुपोषण के शिकार हो जाते हैं और उन बच्चों को हो जाता है क्वाशियोरकोर रोग। तो अब क्वाशियोरकोर रोग के लक्षण क्या हैं? देखो, क्वाशियोरकोर रोग के लक्षण होते हैं, एक तो बच्चे का पेट फूल जाता है, पेट फूल जाता है बच्चे का, बच्चे को भूख नहीं लगती है, भूख में कमी हो जाती है, भूख, बच्चा खाना नहीं खाता है और उसका स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाता है, वो बार बार रोता है और उसका स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाता है और उसकी जो त्वचा का रंग होता है उसमें धीरे धीरे परिवर्तन आता है और त्वचा पर विशेष प्रकार के धब्बे दिखाई देते हैं। तो ये क्या कहलाता है? ये क्वाशियोरकोर रोग कहलाता है। तो अगर आपके भी आसपास अगर कोई ऐसे बच्चे हैं जिनका पेट फूल रहा है, खाना नहीं खा रहा है, स्वभाव चिड़चिड़ा है, हो सकता है भगवान ना करे किसी को हो, लेकिन अगर कुछ है ऐसा तो जल्दी से चेकअप करवाइए। इस रोग में मौत नहीं होती है, लेकिन फिर बच्चे की जो शरीर होता है उसका विकास नहीं होता आगे, इसलिए समय पर इसका इलाज करा लेना चाहिए। तो क्वाशियोरकोर रोग किसकी कमी से होगा? प्रोटीन की कमी से। अगला सवाल है हमारा, न्यूक्लिक अम्ल शब्द किसने दिया? न्यूक्लिक अम्ल शब्द किसने दिया? न्यूक्लिक अम्ल का संबंध यहाँ पर किससे है? न्यूक्लिक अम्ल का संबंध यहाँ पर है डीएनए और आरएनए से। डीएनए में कौन सी शर्करा पाई जाती है? डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक अम्ल इसको बोला जाता है, और आरएनए में राइबोज न्यूक्लिक अम्ल इसको बोला जाता है। डीएनए में डीऑक्सीराइबोज शर्करा, आरएनए में राइबोज शर्करा। तो बताना है आपको न्यूक्लिक अम्ल शब्द किसने दिया? अल्टमन ने, सी बेंडा ने, जॉनसन ने और बेटसन ने। चार ऑप्शन है, अल्टमान, सी बेंडा, जॉनसन और बेटसन। बताइए जल्दी से लाइव चैट बॉक्स में न्यूक्लिक अम्ल शब्द किसने दिया? जिसने अल्टमन जवाब दिया है न्यूक्लिक अम्ल का, जिसने अल्टमन जवाब दिया है, बिल्कुल सही जवाब है आपका। जो न्यूक्लिक अम्ल शब्द दिया था वो दिया था अल्टमन ने। किसने दिया था? अल्टमन ने। और अल्टमन वो ही साइंटिस्ट थे जिन्होंने माइटोकॉन्ड्रिया की खोज की थी। सबसे पहले माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी? अल्टमन ने की थी। और नाम किसने दिया था? नाम दिया था सी बेंडा ने। नाम सी बेंडा ने दिया था। तो ध्यान रखना, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज तो अल्टमन ने की थी और नाम सी बेंडा ने दिया था। और जब माइटोकॉन्ड्रिया की खोज अल्टमन ने करी थी तब उसको माइटोकॉन्ड्रिया नाम नहीं दिया था, तब उसको माइटोकॉन्ड्रिया नाम नहीं दिया था, तब उसको कोई और नाम दिया था जो भी मेरे माइंड से स्लिप हो चुका है। आइसोप्लाज्म ऐसा कुछ नाम दिया था, अभी याद नहीं आ रहा, कभी और बताऊंगा। और फिर उन्होंने नाम परिवर्तित कर दिया, परिवर्तित करके सी बेंडा ने उसको माइटोकॉन्ड्रिया नाम दे दिया। और माइटोकॉन्ड्रिया को हम क्या बोलते हैं? हिंदी में सूत्र कणिका बोला जाता है। अगला सवाल है, केंद्रक में उपस्थित धागेनुमा संरचना कहलाती है। केंद्रक में उपस्थित धागेनुमा संरचना कहलाती है जीन, गुणसूत्र, कोल्जिकाई या डीएनए। बताना है आपको, केंद्रक में उपस्थित धागेनुमा संरचना कहलाती है। जो केंद्रक में धागेनुमा संरचना पाई जाती है, केंद्रक में पाए जाते हैं डीएनए, डीएनए पर गुणसूत्र, गुणसूत्र पर जो संरचना होती है ये गुणसूत्र होते हैं, वो खुद कौन सी संरचना होती है? धागेनुमा संरचना होती है। तो जिसने बी जवाब दिया है बिल्कुल सही जवाब है, जिसने बी जवाब दिया है बिल्कुल सही जवाब है। और जो धागेनुमा संरचना होती है या थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है वो क्या होता है? क्रोमोसोम होता है या गुणसूत्र होता है, क्रोमोसोम होता है या गुणसूत्र होता है। अब इसकी संरचना जो होती है ऐसी होती है, जो गुणसूत्र की संरचना होती है वो इस प्रकार की होती है।
और गुणसूत्रों पर क्या होते हैं? जीन लगे होते हैं। गुणसूत्रों पर क्या लगे होते हैं? जीन लगे होते हैं। और जीन का क्या काम होता है? आनुवांशिक सूचना को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाने का होता है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है, पुरुषों में लिंग क्रोमोसोम को कहते हैं, यानी कि जो पुरुषों में लिंग गुणसूत्र पाया जाता है वो कौन सा होता है? X X, X Y, X X Y या एक्स एक्स वाई वाई। तो जो लिंग गुणसूत्र होता है वो बताना है आपको, ए बी सी डी। चार ऑप्शन है आपके पास। लाइव चैट बॉक्स में कमेंट करिए और बताइए कि पुरुषों में लिंग गुणसूत्र को क्या कहते हैं। देखो, महिलाओं में गुणसूत्र होता है वो होता है एक्स एक्स। कौन सा होता है? महिलाओं में जो गुणसूत्र होता है वो होता है एक्स एक्स, और पुरुषों में जो लिंग गुणसूत्र होता है वो एक्स वाई। कौन सा होता है? X Y. अगर महिलाओं में एक एक्स गायब हो जाए या एक लिंग गुणसूत्र गायब हो जाए तो फिर कौन सी समस्या आ जाएगी? फिर कौन सी समस्या आ जाएगी? Turner syndrome. Turner syndrome किससे होगा? लिंग गुणसूत्र की कमी होने के कारण क्या होगा? टर्नर सिंड्रोम हो जाएगा। मनुष्य में जो गुणसूत्र संख्या होती है वो कितनी होती है? 46, 46 गुणसूत्र पाए जाते हैं। सारे बच्चे बहुत अच्छे हैं, सही जवाब देते हैं। सबको फोटो दिखाएंगे अभी, थोड़ा वेट करिए, सब्र रखिए। भगवान ने क्या किया? मनुष्य बनाया, लेकिन उसने एक बहुत ही बड़ी कमी छोड़ दी कि उसने सब्र नहीं बनाई, उसमें सब्र डालना भूल गया। इसलिए मनुष्य में सब्र नाम की चीज़ नहीं है। मैं आपको एज ए मजाक के तौर पे कह रहा हूँ, बुरा मत मानना आप। सारे बच्चे स्वीट एंड इनोसेंट हैं, सभी अच्छे बच्चे हैं, रोज़ क्लास लेने आते हैं, इंटेलिजेंट हैं। सभी को एक बार मेरी तरफ से, मेरे हृदय की गहराई से, दिल से आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ मैं। और साथ ही ये उम्मीद करता हूँ कि सभी का सिलेक्शन होगा आपका, जितने भी स्टूडेंट हैं सबका सिलेक्शन होगा आराम से। जिसको जो कॉलेज पसंद है वो कॉलेज मिलेगा उसको, कॉलेज में जाएंगे आराम से, नहा धो के चश्मा लगा के, मज़ा आएगा आपको भी, ठीक है। तो दुआ करूँगा आप सबके लिए, चिंता मत करो, आप भी कॉलेज जाओगे एक दिन। चलो अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्या ये सवाल मैंने बता दिया था? नहीं बताया था। अगला सवाल है, हिपेरिन हार्मोन का स्त्रवण कहाँ से होता है? हिपेरिन हार्मोन का स्त्रवण कहाँ से होता है? बताना है आपको, हिपेरिन हार्मोन का स्त्रवण कहाँ से होता है? पीयूष ग्रंथि से, यकृत ग्रंथि से, अग्नाशय से या आमाशय से? हिपेरिन हार्मोन का स्त्रवण बताना है आपको कहाँ से होता है। पीयूष, यकृत, अग्नाशय और आमाशय।
जिसने जवाब दिया है ऑप्शन बी वाला यकृत ग्रंथि, बिल्कुल सही जवाब है। बाकी तीनों के गलत हैं, बाकी जिन जो तीन ऑप्शन है वो गलत हैं। यकृत ग्रंथि, हमारे जो शरीर की यकृत ग्रंथि होती है वहाँ पर कौन सा हार्मोन बनता है? वहाँ पर हिपेरिन हार्मोन बनता है, वहाँ पर हिपेरिन हार्मोन बनता है। और हिपोरी, हिपेरिन हार्मोन का संबंध पूछ लिया जाए तो यकृत ग्रंथि से है, सीधा सट। यकृत ग्रंथि क्या होती है? शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत ग्रंथि। और सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि पूछ ले तो क्या होगा? अंतःस्रावी ग्रंथि पूछ ले तो फिर उसका जवाब होगा थायराइड। जो नागर जी थे हमारे, जिनका नाम था प्रवीण जी नागर, या पता नहीं कौन सा नागर, कौन से थे वो, सम्मान से नाम लेना चाहिए नागर जी का। तो उन नागर जी ने कहा था कि सर यकृत ग्रंथि होगा, तो यकृत ग्रंथि ही होगा सर जी, सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत ग्रंथि। और अंतःस्रावी ग्रंथि तो फिर क्या नाम आ जाएगा? थायराइड। और सबसे छोटी तो पीयूष ग्रंथि है, आप जानते ही हो। सारे बच्चे अच्छे हैं। अगला सवाल है, पारिस्थितिकी तंत्र के पौधे हैं, पारिस्थितिकी तंत्र के पौधे हैं, यानी कि जो पारिस्थितिकी तंत्र में पौधे पाए जाते हैं या पौधे होते हैं वो क्या होते हैं? उपभोक्ता होते हैं या उत्पादक होते हैं या अपघटक होते हैं या कोई नहीं। बताना है आपको, उपभोक्ता, उत्पादक, अपघटक या कोई नहीं। उपभोक्ता का मतलब होता है किसी चीज़ का उपभोग करने वाला, उत्पादक का मतलब होता है किसी चीज़ को बनाने वाला, और अपघटक का मतलब होता है किसी चीज़ को नष्ट करने वाला। अब बताना है आपको चार ऑप्शन में से, उपभोक्ता है, उत्पादक है, अपघटक है या कोई नहीं। पारिस्थितिकी तंत्र के पौधे। जिसने जवाब दिया है उत्पादक, बिल्कुल सही जवाब है। किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में या किसी भी प्रकार का पारिस्थितिकी तंत्र हो, उसकी जो शुरुआत होती है वो होती है उत्पादक से। और उत्पादक कौन होते हैं? हरे पौधे। हरे पौधे क्या कहलाते हैं? उत्पादक कहलाते हैं। हरे पौधे उत्पादक का कार्य करते हैं, उत्पादक कहलाते हैं। अगला सवाल है हमारा, जीवाणु की खोज का श्रेय जाता है, जीवाणु की खोज का श्रेय किसे जाता है? ल्यूवेनहॉक, इवानोवस्की, पास्चर या कोई नहीं। जीवाणु की खोज का श्रेय बताना है आपको, जीवाणु की खोज का श्रेय किसे जाता है? ल्यूवेनहॉक, इवानोवस्की, पास्चर या कोई नहीं। जिसने इवानोवस्की जवाब दिया है गलत है उनका जवाब, और जिसने ल्यूवेनहॉक जवाब दिया है उनका जवाब सही है। तो जीवाणु की खोज का श्रेय किसे जाता है? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक को जाता है। और एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ही वो इंसान थे जिसने सबसे पहले जीवित कोशिका की खोज की थी। सबसे पहले जीवित कोशिका की खोज ल्यूवेनहॉक ने की थी, और सबसे पहले मृत कोशिका की खोज या सिर्फ कोशिका की खोज पूछ ले तो रॉबर्ट हुक भाई साहब हैं अपने, उन्होंने की थी। तो समझ में आ रहा होगा। और वायरस की खोज किसने की थी? Doctor E J Ivanovsky. Doctor E J Ivanovsky, ये जो इवानोवस्की है इन्होंने किसकी खोज की थी? इन्होंने वायरस की खोज की थी। ठीक है, अगला सवाल है हमारा, प्लाज्मा में प्रोटीन की प्रतिशत मात्रा, प्लाज्मा में प्रोटीन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है बताना है आपको। प्लाज्मा में प्रोटीन की प्रतिशत मात्रा 21%, 7%, 3% या 0%, जल्दी से बताइए।
किसी तकनीकी समस्या के कारण क्लास थोड़ी डिले हो गई, चलिए शुरू करते हैं वापस से। सवाल था हमारा, प्लाज्मा में प्रोटीन की प्रतिशत मात्रा बतानी थी आपको। ऑप्शन ए इक्कीस प्रतिशत, ऑप्शन बी सात प्रतिशत, तीन प्रतिशत और जीरो प्रतिशत। तो प्लाज्मा में प्रोटीन की मात्रा बताइए। जिसने बी जवाब दिया है, बी वाला जवाब दिया है जिसने, बिल्कुल सही जवाब है आपका। जो प्लाज्मा में प्रोटीन की मात्रा होती है वो कितनी मात्रा होती है? सात प्रतिशत। प्लाज्मा क्या होता है? प्लाज्मा रक्त का पानी होता है, ये समझ लीजिए आप। या रक्त में सभी कोशिकाओं को घोल कर रखने का कार्य कौन करता है? प्लाज्मा करता है। रक्त के दो भाग होते हैं, एक प्लाज्मा एक रक्त कणिकाएं, और प्लाज्मा पचपन प्रतिशत होता है और बाकी सारी रक्त कणिकाएं होती हैं। तो समझ में आ गया होगा, प्लाज्मा में प्रोटीन की मात्रा सात प्रतिशत, प्लाज्मा सारी रक्त कणिकाओं को घोलने का कार्य करता है। रक्त का लाल रंग हीमोग्लोबिन के कारण होता है और इससे जुड़ी सारी जानकारी मैं पिछले वीडियोस में दे चुका हूं आपको। अगला सवाल है हमारा, रक्त में उपस्थित विटामिन के का कार्य होता है। रक्त में उपस्थित विटामिन के का कार्य होता है रक्त का थक्का बनाना, रक्त में शर्करा का नियंत्रण करना, रक्त में लवण नियंत्रण करना और रक्त को तरल बनाना। रक्त में उपस्थित विटामिन के, विटामिन के का मतलब होता है पोटेशियम। पोटेशियम का कार्य बताना है रक्त का थक्का बनाना, रक्त में शर्करा नियंत्रण करना, रक्त में लवण नियंत्रण करना और रक्त को तरल बनाना। जल्दी से बताइए। जिसने जवाब दिया है ऑप्शन ए, रक्त का थक्का बनना या थक्का बनाना, वो बिल्कुल सही जवाब है। जो रक्त में उपस्थित पोटेशियम होता है या के होता है, उसका कार्य क्या होता है? उसका काम होता है रक्त का थक्का बनाना। रक्त का थक्का बनाने का कार्य कौन करता है? पोटेशियम करता है। तो समझ में आ गया होगा। ये ये क्वेश्चन मैंने पहले भी आपको बताया था कि इसमें क्या होता है। रक्त स्कंदन का जब क्वेश्चन आया था तो उसमें मैंने बोला था कि रक्त स्कंदन में क्या होता है, तो पोटेशियम होता है, वो पोटेशियम क्या करता है, थक्का बना देता है। अब देखो, रक्त स्कंदन की परिभाषा भी बता देता हूँ। रक्त का तरल अवस्था से अर्ध ठोस अवस्था में आना, रक्त का तरल अवस्था से अर्ध ठोस अवस्था में आना क्या कहलाता है? रुधिर स्कंदन कहलाता है। रुधिर स्कंदन कहलाता है। तो समझ गए होंगे आप। जैसे ही किसी की चोट लगती है वहाँ पर पोटेशियम जल्दी से तुरंत वहाँ पर जाता है और उस छेद को बंद करता है। कैसे बंद करता है? रक्त का थक्का जमा देता है। वहाँ का जो खून होता है वो धीरे धीरे गाढ़ा हो जाता है और रक्त आना वहाँ से बंद हो जाता है। This is the basic concept of blood clotting.
अगला सवाल है हमारा, कीटों में किस प्रकार का उत्सर्जी पदार्थ होता है? कीटों में किस प्रकार का उत्सर्जी पदार्थ होता है बताना है आपको। देखो उत्सर्जी पदार्थ का मतलब जो वो लिक्विड या मूत्र विसर्जन करते हैं या कुछ भी करते हैं वो किस प्रकार का होता है। अगर मनुष्य की बात की जाए तो मनुष्य में तो क्या होता है, यूरिया होता है। मनुष्य में क्या होता है, यूरिया होता है। यूरिया एक प्रकार का क्या होता है, उत्सर्जी पदार्थ होता है मनुष्य के शरीर का। अगर आपसे पूछ लिया जाए कीटों के शरीर का तो ऑप्शन बताना है आपको। चार ऑप्शन है आपके पास, यूरिया, यूरिक अम्ल, अमीनो अम्ल या अमोनिया। यूरिया, यूरिक अम्ल, अमीनो अम्ल या अमोनिया। बताइए जल्दी से। प्यारा सा एक कीट है आपके सामने, कॉकरोच। पता नहीं लड़कियां इतना इससे क्यों डरती है, इतना अच्छा नन्ना मुन्ना राही है ये, देश का सिपाही है, लेकिन फिर भी सब इससे डरते हैं। तो कीटों में किस प्रकार का उत्सर्जी पदार्थ होता है? कीटों में होता है यूरिक अम्ल। कौन सा अम्ल? यूरिक अम्ल होता है। मनुष्य में यूरिया होता है और कीटों में यूरिक अम्ल पाया जाता है। देखो ये चिलचट्टा है, इसको कॉकरोच भी बोला जाता है। इसकी जो आगे वाली ये संरचनाएं होती है ये क्या कहलाती है? ये कहलाती है श्रृंगिका। क्या कहलाती है? श्रृंगिका कहलाती है। और ये इसको बाहरी वातावरण की जो सूचना प्रदान करती है, दिशा ज्ञान वगैरह, और जो भी छोटी मोटी चीज़ें होती है वो इसका बोध कराती है। तो ये संरचना बिना ऐसे ही नहीं होती है, ये मतलब किसी न किसी काम की होती है ये संरचनाएं, ठीक है। अगला सवाल है, केंचुआ किस वर्ग का प्राणी है? केंचुआ किस वर्ग का प्राणी है? देखो भगवान ने जो भी हमारी चीज़ बनाई है उसका कुछ ना कुछ संबंध होता है, कुछ ना कुछ कार्य होता है। जो हमारे शरीर है या किसी भी जीव का जो शरीर होता है उसमें जो भी चीज़ पाई जाती है उसका कुछ ना कुछ काम होता है। तो अब आप कहोगे कि सर हमारी आंखों के ऊपर पाए जाने वाली जो भौहें हैं उसका काम क्या है? तो आंखों के ऊपर जो बाल पाए जाते हैं उसका काम यह होता है कि जब बरसात आती है या किसी भी आप पानी वाली चीज़ में हो रहे होते हो या आंधी आती है, कुछ भी आती है, तो ये आंखों के अंदर पानी को जाने से रोकती है और दूसरा आंखों में कचरा जाने से रोकती है। तो ये इसका काम होता है। इसीलिए भगवान ने आंखों के ऊपर बाल बनाए हैं, पलकों के ऊपर भी बाल बनाए हैं, आंखों के ऊपर भी बाल बनाए हैं। तो समझ में आ गया होगा आपको। एक बार ज़रूर से बताइए आप, हमारी क्लास इंटरेस्टिंग होती है या नहीं होती है? आपको स्टडी के अलावा और अदर जानकारी मिलती है या नहीं मिलती है? आपको हमारी क्लास कैसी लगती है बताइए, एक बार कमेंट करिए। जी बिल्कुल बिल्कुल, सभी को थैंक्स एक बार इतना प्यार, इतना सम्मान, इतना मान देने के लिए। तो ये सवाल है, केंचुआ किस वर्ग का प्राणी है? वर्ग पूछा है। देखो ये केंचुआ है, सांप नहीं है, केंचुआ है। ऐसे छोटे छोटे जीव हैं जो सिटी के लोग रहते हैं या जो शहर के लोग रहते हैं वो जानते नहीं हैं, वो इसको सांप कहते हैं। तो ये सांप नहीं है, ये केंचुआ है। क्या है? केंचुआ है। तो A Arthropoda, B Oligochaeta, C Annelida और डी पोलीकीटा।
तो बताना है आपको ऑप्शन, चार ऑप्शन है, इसका सही जवाब क्या होगा? केचुआ किस वर्ग का प्राणी है? केचुआ किस वर्ग का प्राणी है बताइए, ऑप्शन दीजिए, ऑप्शन का जवाब दीजिए, किस वर्ग में आता है केचुआ? आर्थ्रोपोडा, ओलिगोकीटा, एनिलिडा या पोलिकोटा। जिसने जवाब दिया है ओलिगोकीटा, बिल्कुल सही जवाब है आपका। जो केचुआ होता है वो ओलिगोकीटा वर्ग का होता है। किस वर्ग का होता है? ओलिगोकीटा वर्ग का होता है। सभी की फ़ोटोज़ दिखाएंगे अभी, बस वीडियो थोड़ी सी और बची है, थोड़ी सी दो चार क्वेश्चन और है, फिर इसके बाद में आप सबके आने वाली है। तो केचुआ किसका है? ओलिगोकीटा का है। अगला सवाल है हमारा, प्रकाश, पौधे के प्रकाश संश्लेषण वर्णक कहाँ पाए जाते हैं? पौधे के प्रकाश संश्लेषण वर्णक कहाँ पाए जाते हैं? स्ट्रोमा में, ग्रेना में, पीलियोस, पीलियोसोम में और टोनोप्लास्ट में। तो बताना है आपको, चार ऑप्शन है आपके पास। पौधे के प्रकाश संश्लेषण वर्णक कहाँ पर पाए जाते हैं? पौधे के प्रकाश संश्लेषण वर्णक कहाँ पर पाए जाते हैं? स्ट्रोमा, ग्रेना, पीलियोसोम या टोनोप्लास्ट। जिसने जवाब दिया है ग्रेना, बिल्कुल सही जवाब है आपका। देखो स्ट्रक्चर बताता हूँ आपको। देखो ये होता है हरित लवक। क्या होता है? इसको बोलते हैं हरित लवक बोलते हैं। ये प्रकाश संश्लेषण में बहुत ही उपयोगी चीज़ होता है। और इसमें देखो ये इसी ऐसी संरचना दिखाई दे रही है आपको, ये संरचना दिखाई दे रही है, ये संरचना क्या कहलाती है? ग्रेनम या वेसल्स टिकोलोइड्स कहलाती है। तो इसको ग्रेना भी बोला जाता है। और ये क्या करती है? ये प्रकाश संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, प्रकाश संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। और ये देखो हरित लवक की संरचना है। ये हरित लवक किसमें पाया जाता है? पादप कोशिका में पाया जाता है। हरित लवक पादप कोशिका में पाया जाता है। हरित लवक में स्ट्रोना, स्ट्रोमा और ग्रेना दो प्रकार की दो संरचनाएं होती हैं। ये देखो ये बाकी जो खाली स्थान है वो क्या है? स्ट्रोमा है। और ये वाली जो संरचना है वो क्या है? ये क्या कहलाती है? ये कहलाती है ग्रेना। तो ये ग्रेना क्या करती है? ये ग्रेना हमारा प्रकाश संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। और प्रकाश संश्लेषण का वर्णक भी कहाँ पर पाया जाता है? ग्रेना में पाया जाता है। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा आपको। अगला सवाल है हमारा, चुकंदर की जड़ का रंग किस वर्णक के कारण होता है? चुकंदर की जड़ का रंग किस वर्णक के कारण होता है? वापस से वर्णक आ गया, वर्णक आ गया, इट मीन्स लवक है, लवक के कारण ही जड़ का रंग होगा। तो आपको बताना है चुकंदर के जड़ का रंग किस कारण होता है? लाइकोपीन, एंथोसाइनिन, जेंथोफिल या कैरोटीन। लाइकोपीन, एंथोसाइनिन, जेंथोफिल या कैरोटीन, जल्दी से बताइए। लाइकोपीन, एंथोसाइनिन, जेंथोफिल या कैरोटीन। जिसने कैरोटीन जवाब दिया है गलत है, और जिसने लाइकोपीन दिया उनका भी गलत है, और जेंथोफिल वाला भी गलत है। एंथोसाइनिन, गुलाब का गुलाबी रंग किस कारण होता है? एंथोसाइनिन के कारण होता है। और चुकंदर की जड़ का रंग लाल रंग किस कारण होता है? वो भी एंथोसाइनिन के कारण होता है। ठीक है, तो चुकंदर का भी एंथोसाइनिन के कारण होता है। चुकंदर क्या होती है? चुकंदर होती है एक रूपांतरित जड़। क्या होती है? रूपांतरित जड़ कहलाती है।
अगला सवाल है, स्वस्थ मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? स्वस्थ मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? कमेंट करिए। कुछ कुछ स्टूडेंट कहेंगे सर ये इजी सवाल है, लेकिन इतना इजी भी नहीं है कि सबको आ जाए। वहाँ पर भूल जाते हैं लोग ऐसे सवाल। फिर वहाँ पर कहते हैं कि बेहतर था या बयालीस था? अरे नहीं यार, बयालीस तो गेहूं में गुणसूत्रों की संख्या होती है। फिर क्या यार बयालीस नहीं यार उनसाठ होगा। फिर कहेंगे नहीं यार उनसाठ सेकंड में तो राष्ट्रगान गाया जाता है, उनसाठ सेकंड भी नहीं होंगे। फिर कहेंगे बयासी यार, बयासी भी नहीं है, बयासी में तो इंडिया ने वर्ल्ड कप जीता था। फिर कहेंगे हाँ यार सेवेंटी टू है, तो सेवेंटी टू ऐसे सोचते हैं फिर। इसीलिए कॉन्सेप्ट क्लियर करिए और क्लियर करते हुए चलिए। तो स्वस्थ मनुष्य का जो शरीर का जो हृदय है वो कितनी बार धड़कता है? वो बहत्तर बार धड़कता है, seventy two times in a minute, एक मिनट में बहत्तर बार। तो कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए चलिए, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर करवाऊंगा मैं आपके, आप घबराइए मत। अगला सवाल, स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान बताना है आपको। स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान बताना है आपको। 21 डिग्री, 19 डिग्री, 37 डिग्री या बावन डिग्री। 21 डिग्री, 29 डिग्री, 21 डिग्री, 19 डिग्री, 37 या बावन डिग्री। शरीर के बाहर का तापमान अलग होता है और अंदर का तापमान अलग होता है। शरीर के अंदर का तापमान पूछा है मैंने, ए बी सी और डी। जल्दी से बताइए, ए बी सी और डी। जिसने जवाब दिया है सी वाला सैंतीस डिग्री, बिल्कुल सही जवाब है आपका। स्वस्थ मनुष्य के शरीर का जो तापमान होता है वो कितना होता है? वो होता है सैंतीस डिग्री। कितना होता है? सैंतीस डिग्री तापमान होता है। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि एक दही जमने के लिए कितने तापमान की ज़रूरत होती है, तो दही जमने के लिए अगर तापमान पूछा जाता है तो उसका जवाब देना है आपको 21 डिग्री। तो स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान सैंतीस डिग्री और दही जमने के लिए तापमान 21 डिग्री। दूध को दही में कौन से जीवाणु बदलते हैं? लैक्टिक लैक्टोबैसिलस एसिड बैक्टीरिया जो होते हैं, लैक्टोबैसिलस एसिड बैक्टीरिया जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो दूध को दही में बदल देते हैं। परंतु उसमें एक शर्त होती है, उसमें आपको थोड़ी सी जीवाणु डालने पड़ते हैं और उस जीवाणु को हम क्या कहते हैं, जो थोड़ी सी मात्रा हम डालते हैं उसको हम सामान्य भाषा में कहते हैं जामन। क्या कहते हैं? जामन। तो मम्मी जब शाम को जामन लगाती है दूध के, तो उस समय देखना उसका जो तापमान होगा वो 21 डिग्री होगा। मम्मी ना तो ज़्यादा ठंडे में जामन लगाएगी ना ज़्यादा गर्म में लगाएगी, सामान्य ताप जब वो गुनगुना होता है तब लगाती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। आज इतने ही क्वेश्चन पढ़ेंगे हम, ठीक है, इतने ही क्वेश्चन पढ़ेंगे और सारे क्वेश्चन गोल्डन क्वेश्चन थे, आपको समझ में आए होंगे। अब इसके बाद जो आप कहोगे सर आपने हमारी फ़ोटोज़ नहीं दिखाई, तो अब इसके बाद लाइव क्लास में लगभग दो तीन चार पाँच मिनट तक आपकी फ़ोटोज़ चलती रहेंगी। धीरे धीरे स्लाइड शो आराम से देखिएगा और म्यूज़िक का भी आनंद लीजिएगा, साथ में म्यूज़िक भी ऐड किया है आज आपके लिए, आराम से देखना। और ये जो क्लास थी उसका कमेंट करके बताना मेरे को एक बार कि कैसी लगी आपको क्लास। और स्टूडेंट कम आते हैं तो थोड़ा अच्छा नहीं लगता, ज़्यादा स्टूडेंट आएंगे तो थोड़ा अच्छा लगेगा। लाइक भी कम आते हैं तो लाइक भी करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी करवाइए, लाइक सब्सक्राइबर्स भी करवाइए, क्योंकि हमारी जो असली अर्निंग है वो आपके लाइक्स ही हैं। आप जितना प्यार देंगे हम उतना आपको अच्छा कंटेंट देंगे, स्टडी, स्टडी मटेरियल देंगे। तो आप अपना सहयोग बनाए रखें, पढ़ाई भी करते रहें और साथ ही कोरोना भी चल रहा है, स्कूलें नहीं खुलेगी, कोचिंग नहीं खुलेगी, तो अपनी तैयारी को धीरे धीरे मजबूत करते रहिए। एग्ज़ाम उसी तारीख को होगा, दो अगस्त को। आपके पास बहुत समय है, आप सारी तैयारी अपनी ऑनलाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो अब आज के लिए बस इतना ही। और फिर से एक बार कहना चाहूँगा, फेसबुक पे और इंस्टाग्राम पे आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं Imperial Agro Classes के नाम से। इंस्टाग्राम पे Imperial Agro Classes के नाम से हमारा पेज है, ज़रूर से उसको ज्वाइन करिए, फॉलो करिए। और अब आप आपकी फ़ोटोज़ देख लीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे सुबह वही ग्यारह बजे एग्रीकल्चर की एक धमाकेदार क्लास में। तब तक के लिए सभी को गुड नाइट।